पाठ ग्यारह, सूरज क्या सिखलाता है? बच्चों, आज हम आपको इस पाठ के बारे में बताने जा रहे हैं। आप ये सभी जानते ही होंगे कि सूर्य की हमारे जीवन में क्या उपयोगिता है। सूर्य का प्रकाश जहाँ एक और रात्रि के बाद दिन का एहसास कराता है, वही सूर्य हमें ऊर्जा प्रदान करता है और हम उत्साहित होकर अपने दैनिक कार्य में व्यस्त हो जाते हैं। बच्चों, इस पाठ में एक बच्चा बहुत ही मासूमियत से अपनी माँ से पूछता है कि ये सूर्य रोज कहाँ चला जाता है और फिर से सुबह होते ही आसमान में प्रकाश होते ही सभी रास्ते दिखाई पड़ने लगते हैं। बेटे की बात सुनकर के माँ कहती है, बेटा, सूरज दिन भर चलते चलते थक जाता है और आराम करने के लिए चला जाता है और फिर सुबह उदय होते ही सूरज हमें ये संदेश देता है कि तुमको भी अपनी पूरी लगन के साथ दिन भर अपने काम करना चाहिए। जब तक मैं आसमान में तुम्हें दिखाई पड़ूं और जैसे ही रात में अदृश्य हो जाता हूँ, उस समय पर तुम भी चुपचाप सो जाया करो। बच्चों, याद रहे, सुबह तुम्हें जल्दी उठना है। आलस्य का त्याग करते हुए अपने दैनिक काम में पूरी लगन से जुट जाओ। माँ की बात सुनकर के बेटा बड़ी उत्सुकता से पूछता है कि <clears throat> सूरज की भांति अगर मैं भी पूरी मेहनत से काम करूँगा तो क्या वैसे ही मैं भी इस समाज में कीर्तवान स्थापित करूँगा? माँ कहती है, बेटा, जब तुम अपने सारे कार्य पूरी तन मन से करोगे, जिसमें भय और आलस्य के साथ साथ दृढ़ विश्वास होगा और तुम्हें शीघ्र ही सफलता मिलेगी और अपने मन चाहे लक्ष्य को प्राप्त करोगे। और बेटा, तब तुम भी सूरज की तरह इस समाज में अपनी कीर्ति फैलाओगे। इस तरह तुमसे प्रेरणा पा करके अपने लक्ष्य में विचलित प्राणी भी अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे। बच्चों, इस पाठ से हमें ये संदेश मिलता है कि काम में विश्वास जगाकर तन मन से अपने काम में लीन हो जाओ, सफलता अवश्य मिलेगी। आप भी सूर्य के समान चमक उठोगे। धन्यवाद।